आपने भी इस वीडियो का थीम देखा होगा, एक दिन में कब्जा कैसा हटाया जाता है। देखिए साथियों, इसी प्रकार के जो थीम है वो हर एक यूट्यूबर अपनी वीडियो के ऊपर देता है, लेकिन आज मैं इस वीडियो के अंदर बताऊंगा कि सच में कब्जा कैसे छुड़ाया जा सकता है। मान लीजिए कि मैंने अगर टाइटल पर लिख दिया है एक दिन में कब्जा कैसे छुड़ाया जाता है, तो आपने सोचा होगा कि अकरम भाई बिल्कुल सही बताएंगे, अब कब्जे के लिए तो आपको यानी कुछ करना ही नहीं पड़ेगा और सिर्फ ये यूट्यूबर्स आप बताएंगे कि किस प्रकार से कहाँ क्या करना है और एक दिन में आपका कब्जा हट जाएगा। ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। आज की इस वीडियो में हम विस्तार से जानेंगे कि आखिर कब्जे को छुटाने के लिए आपको किन प्रावधानों की आवश्यकता पड़ती है, प्रशासनिक जो उपाय होते हैं उनकी आपको किस प्रकार से उनका इस्तेमाल करना पड़ता है और कैसे जाकर आप अपना कब्जा छुड़ा सकते हैं। एक दिन के अंदर किसी भी प्रकार का कब्जा बिल्कुल भी नहीं छूटेगा, लेकिन अगर इन कानूनी और प्रशासनिक उपाय को आप करेंगे तो एक दिन नहीं तो चार या पाँच दिन या दस दिन के अंदर ही आपका कब्जा यानी छूट जाएगा। और आज हम उस विषय पर भी बात करेंगे कि लिमिटेशन एक्ट उन्नीस सौ तिरसठ के आधार पर अगर किसी व्यक्ति ने किसी की भूमि पर बारह साल तक यानी कब्जा जारी रखा है तो क्या वह उस भूमि का मालिक हो जाएगा, और सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले को किस यानी केस में इस प्रकार का फैसला दिया था। तो चलिए वीडियो को विस्तार से, इसे अवैध कब्जा हटाने के लिए कई कानूनों को प्रशासनिक उपाय के में लाया जा सकता है, यानी कि कानूनी और प्रशासनिक उपाय किए जाने जा सकते हैं अगर आपकी भी भूमि पर इस प्रकार से कब्जा हुआ है। नंबर एक, अगर आपकी ज़मीन पर प्रॉपर्टी पर किसी ने कब्जा कर लिया है तो आप सबसे पहले संबंधित अधिकारी को इसकी शिकायत करें, ये पहली प्रक्रिया होती है। और साथ ही आप पुलिस में भी जाकर लिखित शिकायत दर्ज करा सकते हैं उस व्यक्ति के खिलाफ जिसने आपकी भूमि पर कब्जा किया है। जमीन का मालिक और अतिक्रमणकारी जो होता है उसके खिलाफ मामला दर्ज कराया जा सकता है और कोर्ट में याचिका दायर करने के बाद अदालत यानी अतिक्रमण पर रोक लगा सकती है। सरकारी जमीन पर कब्जा करने के लिए अतिक्रमणकारी को पाँच सौ पचास रुपये का जुर्माना या तीन महीने की सजा भी हो सकती है। और अवैध कब्जा हटाने के लिए जैसे कि मंदिर की ज़मीन, स्वामित्व के दस्तावेज और अवैध कब्जे के सबूत जैसे कि फोटोग्राफी, वीडियो, गवाहों का इकट्ठा रहने से, यानी कि इस प्रकार के अगर आपके पास संबंधित दस्तावेज हैं तो आप जाकर इसकी शिकायत संबंधित अधिकारी या मजिस्ट्रेट के यहाँ पर कर सकते हैं। और मजिस्ट्रेट एक दिन का तो मैं गारंटी नहीं लूँगा, मजिस्ट्रेट तुरंत ही अगले दिन उस व्यक्ति को भी नोटिस भेजेगा, क्योंकि बी एस एन एस एस के अंदर मजिस्ट्रेट को इस प्रकार की पावर दी गई है कि वो कब्जा तुरंत खाली करा सकता है। यानी कि अंग्रेजों का बनाया गया कानून प्रतिकूल कब्जा, इसके मुताबिक अगर किराएदार लगातार बारह साल तक आपकी प्रोपर्टी में रह रहा है तो वह उस पर कब्जे का दावा कर सकता है। हालांकि कुछ बहुत नियम और शर्तें होती हैं, ऐसे ही कब्जे का दावा साबित नहीं किया जा सकता। मैंने इससे पहले और भी बहुत सी वीडियो बना रखी है और उनमें मैंने स्पष्ट बता रखा है कि कब्जे का जो दावा होता है उसे साबित करने के लिए बहुत ही पापड़ पेलने पड़ते हैं। तो चलिए अब बात करते हैं कि अगर बारह साल तक किसी का कब्जा रह जाता है तो क्या वो व्यक्ति उस भूमि का मालिक बिना अदालत गए अपनी जमीन से कब्जा कैसे हटाए, अवैध कब्जा, सुप्रीम कोर्ट ने इसके बारे में क्या आपको बता दूं कि घर और जमीन खरीदना हर एक व्यक्ति का सपना होता है और इसके लिए लोग अपनी ज़िंदगी की सारी जमा पूंजी यानी उसमें ही लगा देते हैं।
यानी कि बन जाता। साथियों आप बताया।
प्रॉपर्टी में निवेश को सबसे सुरक्षित माना जाता है क्योंकि इससे पैसे या गहनों की तरह चोरी नहीं किया जा सकता। हालाँकि कई बार ऐसा होता है कि ज़मीन या मकान पर अवैध कब्जा यानी कि हो जाता है। ऐसा नहीं है कि भैया ज़मीन और इस पर कब्जा नहीं होता है, हो जाता है, जिसमें लोग बेहद परेशान हो जाते हैं और इससे यानी यह समझ नहीं आता है कि उस व्यक्ति के यह क्या वह इस मामले को लेकर उसकी ज़मीन पर कब्जा हो गया है, किस प्रकार का उसे कदम उठाना चाहिए। यानी कि वो व्यक्ति सोचता रहता है कि यार इस व्यक्ति के द्वारा हमारी ज़मीन पर कब्जा कर लिया है, अब हम इस व्यक्ति के खिलाफ यानी किस प्रकार का कदम उठाएँ। और पिछले कुछ वर्षों में ऐसे मामले तेज़ी से आए हैं और प्रॉपर्टी विवाद यानी कि से जुड़े जो मामले अदालतों में लंबित है, जिन पर सभी यानी अभी तक कोई सुनवाई भी नहीं हुई है, लेकिन अगर आपकी ज़मीन जो पर जो किसी ने कब्जा कर लिया है तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। अब आपको बिना कोर्ट जाए ही इस प्रकार की सहायता मिल सकती है। वो कैसे मिले?
ज़मीन के
अवैध कब्जे को लेकर सुप्रीम कोर्ट का क्या फैसला है? मैं आपको बता दूँ कि प्रॉपर्टी पर अवैध कब्जे से संबंधित एक मामले में महत्वपूर्ण फैसला सुनाया गया है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, जिसमें बताया गया है कि आप अपनी प्रॉपर्टी से कब्जेधारी को बिना अदालत की मदद से हटा सकते हैं। यानी कि पूनाराम बनाम मोतीराम मामले में सुनवाई करते हुए शीर्ष अदालत ने स्पष्ट किया था कि कोई भी व्यक्ति अगर किसी भी अन्य संपत्ति पर गैर कानूनी तरीके से कब्जा नहीं कर सकता, यदि कोई किसी की प्रॉपर्टी पर कब्जा कर लेता है तो पीड़ित पक्ष समय कानूनी प्रावधान के अनुसार या, या फिर शासकीय सहयोग से यानी न्याय न्यायिक हस्तक्षेप करके यानी उस कब्जे को हटा सकता है। हालाँकि यह आवश्यक है कि आप उस प्रॉपर्टी के वैध मालिक हैं होना जरूरी है और आपकी टाइटल आपके नाम पर ही वो जमीन मामला कैसे सुप्रीम कोर्ट पहुंचा, चलिए इसे विस्तार से समझ लेते हैं।
ये मामला चाहिए।
आखिर ये मामला क्या था जिसमें 12 साल तक या फिर आप अपनी भूमि का समय न्यायालय में जाए उसका कब्जा हटा सकते हैं। बात ये थी कि पूना राम बनाम मोतीराम यानी ये व्यक्ति थे, मामले में सुप्रीम कोर्ट में स्पष्ट किया है कि यदि कोई आपके पास प्रॉपर्टी का टाइटल है तो आप 12 साल के बाद भी शासकीय सहयोग अपनी प्रॉपर्टी पर कब्जा यानी कि हटवा सकते हैं अगर आपके नाम पर वो भूमि है और आपके नाम पर उसकी खसरा खतौनी है। इसके लिए आपको अदालत में मुकदमा दायर करने की आवश्यकता नहीं होती है। लेकिन यदि प्रॉपर्टी का टाइटल आपके नाम पर नहीं है तो 12 साल के बाद से अधिक समय हो गया है तो आपको अदालत में केस करना होगा और इस तरह के मामले में यानी स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट उन्नीस बनाया गया है। प्रॉपर्टी के अवैध कब्जा हटाने के लिए स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट यानी कि इसकी जो धारा है पाँच, उसमें प्रावधान किया गया कि हालाँकि प्रॉपर्टी विवाद यानी कि प्रॉपर्टी डिस्प्यूट के मामले में पहले स्टे प्राप्त करना चाहिए ताकि जो कब्जा करने वाला व्यक्ति है उस प्रॉपर्टी पर निर्णय कर सके और ना ही उस प्रॉपर्टी को वो बेच सके। स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट की धारा पाँच के अनुसार यदि आपके पास प्रॉपर्टी का टाइटल है यानी कि ज़मीन आपके नाम पर है और किसी ने उस पर अवैध कब्जा कर लिया है तो आप उसे खाली कराने के लिए सिविल प्रक्रिया संहिता सीपीसी के तहत यानी बीएनएसएसएस के तहत, अब नया कानून बदल गया है, तहत अदालत में मुकदमा दायर।
सुप्रीम कोर्ट
कोर्ट ने पूनाराम के पक्ष में यानी कि निर्णय सुनाते हुए कहा कि यदि कोई व्यक्ति के पास जमीन का टाइटल है और यह शासकीय सहयोग से कब्जा छुड़वा सकता है, भले ही कब्जा 12 साल पुराना ही क्यों न हो, मोतीराम के तर्क में दिया गया उससे 12 साल के बाद समय से यानी कि ज़मीन पर कब्जा है और लिमिटेशन एक्ट की धारा चौंसठ यानी सेक्शन चौंसठ लिमिटेशन एक्ट के अनुसार उस मामले में यानी कब्जा नहीं हटवाया जा सकता। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने इस दलील को खारिज करते हुए कहा है कि यह कानून सिर्फ उन ज़मीनों पर लागू होता है जिनका कोई मालिक नहीं होता है, जबकि अगर ज़मीन पर मालिक यानी मौजूद है तो उसके पास टाइटल है, वो 12 साल के बाद भी कब्जा हटवाया जा सकता है। ऐसा नहीं है कि साहब 12 साल तक आपके नाम वो ज़मीन थी और उस पर कब्जा कर लिया गया था, 12 साल तक आप कहीं बाहर गए हुए थे, आपको पता नहीं था, उसने कब्जा करके कहा कि ये प्रतिकूल कब्जा कानून है, ऐसा नहीं है। 12 साल के बाद भी अगर उस भूमि के मालिक के नाम वो टाइटल होता है तो वो उस भूमि का कब्जा हटवा सकता है। वीडियो कैसी लगी है वीडियो को लाइक जरूर करें। आपका कोई सवाल है तो वीडियो के नीचे लिखें, मैं उस पर भी टाइटल बनाकर वीडियो बना दूंगा। जय हिंद, जय भारत, खुदा हाफिज़।